Welcome back. देखिए हम लोग theory_of_equations को कंटिन्यू कर रहे हैं और इसमें हम लोग देखेंगे relation between the roots and the coefficient of a polynomial equation, right. तो देखो theory_of_equations में ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है और पहले से आप इसका यूज़ करते आ रहे हो तो डेफिनेटली आप इससे पहले से फ्रेंडली हो। अ, बस, अ, आज हम लोग क्या करेंगे, इसको जनरल वे में देखेंगे, फार्मूलाज वगैरह करेंगे, क्वेश्चंस करेंगे, फिर इससे जो एम सी क्यूज़ आते हैं उसको भी करेंगे तो काफ़ी मज़ा आएगा, कॉन्फिडेंस लेवल आपका और भी बढ़ जाएगा, राइट। तो वन बाई वन करके देखते हैं। तो जैसा कि यहाँ पे नाम है, क्लियर है, आपको ये देखना है कि अगर कोई पॉलिनोमियल इक्वेशन आपको दिया हुआ है तो उस पॉलिनोमियल इक्वेशन का रूट्स और इसके कोएफिशिएंट के बीच में रिलेशन क्या होगा। ओके, तो कंसिडर करते हैं एक पॉलिनोमियल फंक्शन। तो मैंने यहाँ पे एक, अ, polynomial function f x consider किया हुआ है, a naught x n plus a one x to the power n minus one like that plus a n, मतलब ये इस तरीके से घटता हुआ जा रहा है। ए नॉट एक्स एन है plus a one x to the power n minus one plus a two x to the power n minus two plus, right, ये इस तरीके से है। यहाँ पे यहाँ लिखा हुआ है कि जो ए नॉट है ना, कम से कम वो जो है नॉन जीरो है, बाकी जीरो भी हो जाए तो कोई इशू नहीं है, बाकी कोई भी इंटीजर हो सकता है, राइट। तो या कोई भी रियल नंबर हो सकता है। तो ये आपका एक क्या है, ये आपका एक पॉलिनोमियल फंक्शन है। ओके, अब इस पॉलिनोमियल फंक्शन में ये जो ए नॉट है, ए वन है, ए टू, इनको क्या बोलते हैं, इनको हम लोग बोलते हैं coefficients. ओके, तो जो ए आई है इसी को क्या बोलते हैं हम लोग, कोएफिशिएंट बोलते हैं, coefficients, राइट। तो यहाँ पे ए आई मैंने शॉर्ट में लिखा हुआ है, यानी कि a, a naught, a one, a two, a three, ये सारे आपके क्या हैं, coefficients हैं, राइट। तो अब देखो इसका रिले-, इसमें और इसके रूट्स में क्या रिलेशन है। तो हम लोग सपोज करते हैं कि ये जो पूरा मेरा पॉलिनोमियल है, तो इससे जो मेरा पॉलिनोमियल इक्वेशन बनेगा, तो ये तो मेरा पॉलिनोमियल हो गया। जब हम इससे इक्वेशन तैयार करेंगे तो इसको क्या करेंगे, f x equal to zero कर देंगे, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा इक्वेशन। तो इस इक्वेशन का रूट सपोज करते हैं क्या है, अल्फा वन है, अल्फा टू है, लाइक दैट अल्फा एन है, राइट। देखो अगर एन डिग्री पॉलिनोमियल है तो हम लोग जानते हैं ये फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक कहलाता है कि एन डिग्री पॉलिनोमियल में क्या होगा, आपको एग्जैक्टली एन रूट्स होगा, ठीक है। N degree polynomial, n degree polynomial equation, polynomial equation have exactly n roots. Okay, तो अगर मान लो ये एन डिग्री है, जैसे हम लोगों ने लिया है कि यहाँ पे डिग्री इसका एन है, तो डेफिनेटली इसमें एन रूट होगा। तो सपोज करते हैं अल्फा वन, अल्फा टू से लेकर अल्फा एन तक इसमें एन रूट है। देन तो अब आप इस f x equal to zero को कैसे लिख सकते हो, तो इस पॉलिनोमियल फंक्शन को मैं लिख सकता हूँ f x equal to a naught x minus alpha one, x minus alpha two, x minus alpha n, right. ये सब देखो सब सीखने की बातें हैं और सब आप अच्छे से समझ जाओ। जैसे मान लो कि आपको एफ एक्स दिया हुआ है, कहीं पे मैं दिखाता हूँ, एफ एक्स आपको दे रखा है X square minus seven x plus twelve ऐसा दिया हुआ है, ठीक है। तो आप देखना इसका रूट क्या क्या आता है, तो इसका रूट आता है एक्स इक्वल टू फोर आप रखोगे तभी ये जीरो को इस, इसको सेटिस्फाई करेगा, और एक्स इक्वल टू थ्री ये दोनों क्या हो जाएगा, इसका रूट हो जाएगा, ठीक है, आर रूट्स। और ये देखो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, ठीक है, टू डिग्री है तो टू डिग्री है तो इसमें दो रूट होना चाहिए, तो देखो दो रूट है, x equal to four, x equal to three. अब मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ, तो इस पूरे को मैं चाहूँ तो ऐसे लिख सकता हूँ x minus four x minus three is equal to zero, okay. तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे चूंकि आगे में जो है ना कोएफिशिएंट कितना था, वन था एक्स स्क्वायर के आगे, तो यहाँ पे भी वन लिखा गया है और वन के मल्टीपल से कोई फ़र्क नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप ध्यान देना है कि अगर वन के अलावा कुछ और रहेगा, जैसे यहाँ पे ए नॉट था तो आपको वो ए नॉट लेना है शुरू में, ठीक है। और बाकी सारे जो रूट्स हैं उसको इस तरीके से फैक्टर बना के लिख देना है, जैसे मैंने यहाँ पे क्वाड्रेटिक के लिए फैक्टर बनाया है, राइट। तो आप डेफिनेटली देखोगे इसका आप फैक्टराइजेशन भी करोगे तो यही आएगा फैक्टर करने से, ठीक है। तो अगर आपको रूट्स डायरेक्टली पता है तो आप डायरेक्ट उसको फैक्टर के रूप में लिख सकते हो। बस जो आपका सबसे आगे में जो कोएफिशिएंट होगा, लीडिंग कोएफिशिएंट जिसको हम लोग बोलते हैं, तो उस लीडिंग कोएफिशिएंट को भी आपको यहाँ पे डाल देना है, करेक्ट है जी। तो ये एक फार्मूला है कि अगर ये मान लो आपके पास में कोई पॉलिनोमियल फंक्शन है तो उसका अगर roots alpha one alpha two alpha n है तो आप उस एफ एक्स को इस तरीके से लिख सकते हो, करेक्ट है। तो यानी ये दोनों क्या हो गया, सेम चीज़ हो गया, तो इन दोनों को एक साथ मिला करके लिख दीजिए, ठीक है। चाहो तो आप इसको यहाँ पे ले लो, ये इक्वेशन वन हो गया और ये आपका हो गया इक्वेशन टू। तो यूजिंग वन एंड टू आप यहाँ पे लिख सकते हो, यूजिंग वन एंड टू क्या लिख सकते हैं जी, ये पूरा पॉलिनोमियल फंक्शन क्या हो जाएगा, this is exactly equal to this one, right. अब यहाँ से आप चाहो तो जो है दोनों तरफ आप ए नॉट से डिवाइड कर देना, डिवाइड करोगे तो आपको फिर देखो इस तरह का फॉर्म आ जाएगा, ठीक है। अब ये एग्जैक्टली ये फॉर्म आ गया और इधर ये फॉर्म आ गया है। इसको जब आप खोलेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, तो मल्टीप्लाई करने के बाद कुछ आपको वैल्यू आएगा, ओके। तो सपोज करता हूँ कि मैं इस तरह के का वैल्यू आता है, ठीक है। देखो अभी हमको प्रूफ से उतना बहुत ज़्यादा यहाँ पे मेरे लिए प्रूफ इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पे आर्टिकल टाइप से आपको थ्योरम और प्रूफ नहीं करा रहा हूँ, बल्कि जो रिजल्ट है उसको हम लोग कलेक्ट करेंगे और उससे हमारा क्वेश्चन करना होगा। बट बहुत सिंपल है रिजल्ट को फाइंड करना, वो भी मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो चूंकि ये एन जो है डिग्री पोलिनोमियल है डेफिनेटली, तो एक्स का पावर एन आएगा, minus x n minus one का कोई कोएफिशिएंट आएगा, फिर एक्स एन माइनस टू का कोई कोएफिशिएंट आएगा, राइट, इस तरीके से। तो जो कोएफिशिएंट आएगा ना एक्स का पावर एन माइनस वन का, वो आएगा माइनस एस वन, ठीक है। तो ये फिर नेक्स्ट आएगा आपका प्लस एस टू, इस तरह से अल्टरनेट साइन में आएगा, माइनस प्लस माइनस, ठीक है। तो अब यहाँ पे समझना है, बहुत अच्छा रिजल्ट है, मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे एस आर क्या लिखा हुआ है, एस आर, ठीक है, यहाँ पे एस आर ऐसे लिखा हुआ है। So S R stands for the sum of product of root alpha one से लेकर के अल्फा एन तक taken r at a time. इसको समझना है, ठीक है। बहुत अच्छे से लिखा हुआ है यहाँ पे, जो है आपका कॉम्पैक्ट जो है डेफिनेशन लिखा हुआ है। तो एस आर क्या है, एस आर जो है ना क्या है, sum of product of alpha one से लेके अल्फा एन तक है, taken r at a time.
ओके, तो यहाँ से एस वन का मतलब क्या हो जाएगा, दैट इज, तो एस वन का मतलब ये हो जाएगा कि ये सम है, ठीक है, of product of alpha one से लेके alpha n taken one at a time. तो वन एट ए टाइम लेंगे तो सम ऑफ प्रोडक्ट क्या होगा, एक बार में एक ही लेना है, तो यानी alpha one plus alpha two, ठीक है, एक बार में एक ही लेंगे तो सिंपली क्या हो गया, ये हो गया आपका sum of roots. Sum of roots एकदम अच्छे से समझिए, ठीक है, बहुत मज़ा आएगा अभी हम लोग पूरा देखेंगे तो। तो एस वन क्या हो गया, सम ऑफ रूट्स हो गया सिंपली। एस टू क्या होगा, तो S two taken two are two at a time, two at a time लेंगे तो यानी alpha one plus alpha two, alpha two plus alpha three, alpha one into alpha three, मतलब दो दो को एक बार लेना है, alpha one alpha two plus alpha two into alpha three plus alpha one into alpha three, ठीक है। तो ये मैंने तीन का लिखा है। अगर सपोज करो alpha one alpha two alpha three है, लेकिन अल्फा एन तक है, तो आपको इसी तरीके से आगे बढ़ते जाना है, ठीक है, सबके लिए। इसको शॉर्ट में कैसे लिखा जाता है मैं ये भी बता देता हूँ, ठीक है। इसको हम लोग शॉर्ट में ऐसे लिखेंगे सिंपली, ये sigma alpha i alpha j, okay, जहाँ पे यहाँ पे लिख देंगे कि I not equal to J. तो इसका मतलब ये हो जाएगा कि आपको अलग अलग लेना है और सबको प्रोडक्ट लेना है, ठीक है। तो ये एस टू हो गया। अब इसी तरीके से देखो, इसी तरीके से एस थ्री क्या होगा, तो एस थ्री आपका होगा sum of product taken three at a time. तो पूरा लिखने का जरूरत नहीं है कि आप ऐसे लिखो alpha one alpha two alpha three, ये तीन ले लिया आपने, राइट। फिर आप चाहो तो ऐसे लोगे alpha one alpha two alpha four, तो जो भी होगा सबको आप लोगे। तो इसको आप शॉर्ट में ऐसे लिख सकते हो sigma alpha i alpha j और अल्फा के, ओके, जहाँ आई जे के क्या होगा आपका डिस्टिंक्ट होगा, जैसे ऊपर में लिखा हुआ है। तो इस तरीके से ये चलता चलेगा, ओके। तो फाइनली क्या आ जाएगा, याद रखिएगा कि यहाँ पे फाइनली जो लास्ट वाला आएगा ना एस एन, वो क्या आएगा, तो वो सिंपली आ जाएगा product of, product of roots, ठीक है। क्यों? क्योंकि जब आप एस एन में आओगे तो taken n at a time, यानी सबको एक ही बार लेना है, तो सबको जब एक ही बार लेंगे तो एक ही प्रोडक्ट पॉसिबल है ना, अल्फा एन, बस सिंपली प्रोडक्ट ऑफ रूट आ जाएगा। तो आपको शुरू वाला इंपॉर्टेंट होता है, याद रखना है कि वो सम ऑफ रूट होता है। लास्ट वाला आपको याद रखना है कि वो क्या होता है, वो आपका प्रोडक्ट ऑफ रूट होता है, ठीक है। लास्ट वाला प्रोडक्ट ऑफ रूट और शुरू वाला आपका क्या होता है, ये आपका सम ऑफ रूट। अब बीच में आपका फिर taken two at a time, taken three at a time, ये चलता चलेगा, ठीक है। तो अब देखो, अब बहुत बिंदास तरीके से यहाँ पे देखो रिजल्ट आ जा रहा है। क्या आ रहा है रिजल्ट? तो रिजल्ट यहाँ पे ये आ जा रहा है, फिर से मैं आपको दिखा दूँ। कोएफिशिएंट क्या था, तो कोएफिशिएंट को भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो हमारा देखो कोएफिशिएंट था ये सारा ना, a naught, a one, a two, a n, ये सब हमारा क्या है, कोएफिशिएंट है। और ठीक है, जो हमको रिजल्ट मिल रहा है वो क्या मिल रहा है, coefficients और रूट्स के बीच में, राइट। तो रूट्स का सम एस वन है, रूट्स को दो बार लेकर के मल्टीप्लाई करते हुए सम निकालेंगे तो एस टू आएगा। तो इसमें अब हमको एस वन एस टू में और इन कोएफिशिएंट में रिलेशन मिलेगा फॉरवर्ड। क्या मिलेगा जी, देखो number one, S one is equal to minus a one by a naught, right.
S two is equal to A two by A naught. इसी तरीके से आपको देखो आगे बढ़ते जाना है, ठीक है। अगर मान लो आपके पास में यहाँ पे इस तरह का रिलेशन था, A naught x n plus A one x n minus one plus, simply अगर इस तरीके से आपका पोलिनोमियल है, ओके, तो हमको कुछ नहीं करना है। सबसे पहले एस वन लेंगे यानी सम ऑफ रूट्स, और वो क्या हो जाएगा, तो वो आपका हो जाएगा सेकेंड कोएफिशिएंट को लीजिएगा डिवाइडेड बाई फर्स्ट कोएफिशिएंट, और माइनस से स्टार्ट कीजिएगा, तो ये minus A one by A naught, ठीक है। फिर जब एस टू लेंगे तो क्या होगा, अब ये प्लस हो जाएगा क्योंकि ये अल्टरनेट चलेगा, तो ए वन का काम हो गया था, ठीक है। तो अब आप लीजिएगा plus A two by A naught, तो सब में आपको ए नॉट से डिवाइड करना है, ठीक है। इसी तरीके से मान लो अगर मैं एस थ्री लेता तो एस थ्री क्या होता, तो एस थ्री हो जाता आपका सम ऑफ प्रोडक्ट है ना, taken three at a time, जो भी आता उधर, तो इधर क्या होता है, इधर आपका हो जाएगा फिर ए थ्री, तो फिर माइनस ए थ्री बाई क्या आ जाएगा ये ए नॉट, तो ये चलता चलेगा, ठीक है। सब में आपको ए नॉट से डिवाइड करना है और स्टार्ट करना है minus A one by A naught, फिर A two by A naught, फिर minus A three by A naught, like that, okay. और लास्टली क्या आएगा, तो लास्टली जो एस एन है इसी तरीके से वो क्या आ जाएगा, माइनस वन का पावर एन, चूंकि हमको पोजीशन पता नहीं है ना कि ये ऑड है कि इवन है, इसलिए माइनस वन का पावर एन, ठीक है, N A N by A naught, यानी लास्ट वाला डिवाइडेड बाई फर्स्ट वाला। तो बहुत ही बिंदास तरीके से ये रिजल्ट वेरी इंपॉर्टेंट है, ये आपको एकदम याद कर लेना है, ठीक है। आई होप आपने याद किया होगा, क्योंकि बहुत पहले से हम लोग इसको यूज़ करते आए अलजेब्रा में, बट ये एक जनरल फार्मूला है जो आपको डेफिनेटली याद रखना चाहिए कि अगर इस तरह का कोई एनथ डिग्री पोलिनोमियल है, ठीक है, और उसके पास में अल्फा वन से लेके अल्फा एन तक रूट्स हैं, तो जो सम ऑफ रूट होगा एस वन वो ये होगा, sum of product of roots taken two at a time ये होगा, उसी तरीके से बढ़ता जाएगा और लास्ट में जो प्रोडक्ट ऑफ रूट होगा वो ये होगा, ठीक है। अब देखो कभी बहुत ज़्यादा बड़ा इक्वेशन का तो ज़रूरत नहीं पड़ता है, actually two degree three degree four degree का ज़रूरत पड़ता है। तो मैं आपको एग्जाम्पल से बताता हूँ टू डिग्री थ्री डिग्री और फोर डिग्री के बारे में, ओके। तो देखते हैं वन बाई वन। देखिए यहाँ पे स्पेशल केसेस आ गया। तो सबसे पहले आ रहा है आपका case number one. Case number one में देखो टू डिग्री का इस्तेमाल किया गया है कि अगर मेरे पास में क्वाड्रेटिक, अगर मेरे पास में क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, ठीक है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन देख पा रहे हो ये, और तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो दो रूट होगा, तो दो रूट अगर अल्फा और बीटा है इसका, राइट। तो अब क्या करना है, तो सिंपली देखो सम ऑफ रूट, जिसको आप एस वन बोल सकते हो, तो सम ऑफ रूट क्या हो जाएगा, तो alpha plus beta is equal to second coefficient उठाइए माइनस के साथ में डिवाइडेड बाई फर्स्ट कोएफिशिएंट, ठीक है, हो गया। इसी तरीके से ये आपका है सम ऑफ रूट, ठीक है, एकदम, और ये आपने पहले भी याद किया है तो बिंदास तरीके से याद करो, ठीक है। फिर यहाँ पे एस टू क्या हो जाएगा, एस टू हो जाएगा आपका प्रोडक्ट ऑफ रूट, चूँकि ये लास्ट हो गया, ठीक है ना, चूँकि लास्ट हो जाएगा, ये दो ही रूट है तो एस वन और एस टू पॉसिबल है। ये सिंपली क्या होगा, ये सिंपली होगा आपका अल्फा इंटू बीटा, और ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका, तो ये माइनस में लिया था तो प्लस में लेंगे सी बाई ए, देख पा रहे हो ना। तो इसके लिए आप ये दोनों याद रखो, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है। चलो अब देखो नंबर टू, अगर थ्री डिग्री इक्वेशन है, ठीक है, थ्री डिग्री यानी क्यूबिक इक्वेशन है, अगर तो आपका क्यूबिक इक्वेशन है, ठीक है, तो उस केस में क्या होगा, तो सबसे पहले एस वन, एस वन यानी क्या, सम ऑफ रूट, तो सम ऑफ रूट क्या हो जाएगा, तो माइनस बी बाई ए, देख पा रहे हो। फिर आप लो एस टू, एस टू क्या होगा, sum of product taken two at a time, है ना, जो कि दो दो को लेके मल्टीप्लाई करेंगे, alpha beta beta gamma gamma alpha, ठीक है, इसको शॉर्ट में क्या बोलेंगे, अल्फा बीटा का प्रोडक्ट ऐसे बोलते हैं, ठीक है, अल्फा बीटा प्रोडक्ट का सम, ओके। तो ये क्या हो जाएगा, ये सी बाई ए हो जाएगा, यानी माइनस बी बाई ए से शुरू किए थे, फिर सी बाई ए, और लास्ट में क्या होगा, माइनस डी बाई ए, तो ये हो गया आपका प्रोडक्ट ऑफ रूट यानी एस थ्री, ठीक है। तो बिल्कुल बिंदास तरीके से आपको याद रखना है। क्यूबिक इक्वेशन में क्या होता है, sum of roots is equal to हो जाएगा माइनस बी बाई ए, ठीक है। इसको सिंपली आप सिग्मा अल्फा भी लिख सकते हो, क्योंकि मैं नोटेशन समझा दे रहा हूँ, ठीक है ना। सिग्मा अल्फा का मतलब क्या होगा कि सिंपली आपको alpha plus beta plus gamma लिखना है, ठीक है। फिर sum of product of roots taken two at a time, है ना, बार बार इतना लंबा लिखने की जरूरत नहीं है। Sum of product taken two at a time, taken two at a time, तो इतना लंबा लिखने का जरूरत नहीं है, आप शॉर्ट में लिख देना कैसे, सिग्मा अल्फा बीटा, ठीक है। मतलब क्या होगा इसका, alpha beta beta gamma gamma alpha, ये क्या हो जाएगा सिंपली सी बाई ए, ठीक है। और लास्टली आपका प्रोडक्ट ऑफ रूट यानी अल्फा बीटा गामा, ये क्या हो जाएगा, तो minus B by A, C by A, फिर minus D by A, alternate चलेगा, ठीक है, साइन माइनस प्लस माइनस, ठीक है, बिल्कुल बिंदास तरीके से हो गया। एक मैं और रिजल्ट यहाँ पे ऐड करता हूँ, वो है आपका क्वाड्रेटिक का, ठीक है, बाई क्वाड्रेटिक का, यानी फोर्थ डिग्री का bi quadratic equation, right. Bi quadratic equation suppose करो इस तरह से दिया हुआ है आपको, A x square sorry A x का पावर फोर प्लस बी एक्स का power three plus C x square plus D x plus E is equal to zero, ये दिया हुआ है, ठीक है ना। अच्छा, अब यहाँ पे सपोज कर लेते हैं कि जो रूट्स है हमको, रूट्स क्या क्या है, तो मान लेता हूँ मैं इसका रूट्स है चार रूट होगा, चूँकि बाई क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, फोर डिग्री है, तो alpha beta gamma delta, okay. तो सबसे पहले एस वन, एस वन क्या यानी सम ऑफ रूट सिंपली, ठीक है, मतलब क्या हो गया alpha plus beta plus gamma plus delta. अब आपको अंडरस्टैंडिंग बढ़ा लेनी है ना, बिंदास तरीके से बिल्कुल फास्ट करने का ज़रूरत है एग्जाम में, ठीक है। फिर इसके बाद चलो एस टू लिख देता हूँ मैं यहाँ पे, तो आई होप इस सबको आप लोगों ने कॉपी कर लिया, ठीक है, समझ गए होंगे। ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा, ठीक है, और अंडरस्टैंडिंग आप अच्छे से कर लेना। तो अब देखो एस टू क्या हो जाएगा यहाँ पे, तो एस टू होगा हमारा simply sum of product taken two at a time, है ना, यानी आपका यहाँ पे क्या आ जाएगा अल्फा बीटा बीटा गामा। अच्छा कितना टर्म आएगा मैं ये भी बता रहा हूँ, ठीक है, फंडा से बिल्कुल पहचानो। अगर मान लो लिखने में दिक्कत होगा तो आप ये देख लेना कि यहाँ पे चार है ना, और चार में से दो का ग्रुप बनाना है तो फोर सी टू कम्बिनेशन का यूज़ कीजिएगा, इसका वैल्यू सिक्स होता है। सब मैंने आपको पढ़ाया हुआ है, अगर आपको अच्छे से परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन याद नहीं तो आप सब देख लेना, ठीक है। तो छः टर्म आएगा, alpha beta beta gamma Gamma delta, delta alpha, right, alpha gamma, okay, delta beta. देखो छः टर्म आ गया ना, तो कोई मिस करेगा तब भी आप खोज पाओगे, चूँकि यहाँ पे सिक्स टर्म आना ही था। अब इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका माइनस बी बाई ए से शुरू हुआ था, फिर प्लस सी बाई ए हो जाएगा, राइट। इसी तरीके से मान लो एस थ्री निकाल रहे हो तो ये क्या होगा, sum of product of three term, alpha beta gamma, ठीक है, तीन तीन का प्रोडक्ट लेकर सम करेंगे, ओके, तो फोर सी थ्री ये फोर टर्म आएगा, हाँ, तो ये क्या आ जाएगा, ये माइनस डी बाई ए आ जाएगा। फिर लास्टली आपका क्या होगा, एस फोर यानी product of root, simply alpha beta gamma delta, तो ये क्या आ जाएगा, तो ये आ जाएगा ई बाई ए, ठीक है। तो बिंदास तरीके से इतना तो कम से कम आपको याद होना चाहिए, क्योंकि इसका बहुत यूज़ है। क्वाड्रेटिक तो पहले से करते आ रहे हो, क्यूबिक का डेफिनेटली बहुत सारा यूज़ करेंगे, और बाई क्वाड्रेटिक का भी करेंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, राइट। चलो आगे बढ़ते हैं। फिर देखो यहाँ पे क्विकली एक एग्जाम्पल देखेंगे जिससे आपको काम करना ईजी हो जाएगा, ठीक है। तो देखो एक यहाँ पे जो है एग्जाम्पल है, if the roots of equation this are in arithmetic progression so that this equal to zero, okay. तो अब एम सी क्यूज़ लेवल में भी आपको बहुत तरह के क्वेश्चन किए जाते हैं जिसमें आपको ये रिजल्ट दे देगा, बोलेगा इसका वैल्यू कितना होगा, तो अभी आपको यहाँ पे जीरो दिख रहा है, ठीक है। अब आप देखो मैंने पूरा A P G P H P पढ़ाया हुआ है, सब भी जाके देख लेना, क्योंकि बहुत यूज़ होता है ना। अगर आपको यहाँ पे बोलता है कि क्यूबिक इक्वेशन है, कितना है आपको क्यूबिक इक्वेशन है, क्यूबिक इक्वेशन के जो रूट्स हैं वो तीन रूट होंगे, तो थ्री रूट्स लेने हैं आपको और ई ए पी में लेने हैं, ठीक है ना। तो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में तीन रूट कैसे लिया जाता है, तो हम लोग ए माइनस डी, ए और ए प्लस डी लेते हैं, ये आपको पता है, ठीक है, ये मैंने बताया हुआ है। तो देखो यहाँ पे तीन रूट ये ले लिया गया। अब इसका फ़ायदा ये होगा ना, जैसे ही आप सम करोगे, ठीक है, तो सम करोगे, एस वन निकालोगे तो क्या होगा, तो ये सम ऑफ रूट्स हो जाएगा, ओके, सम ऑफ रूट्स, तो आपका ये आ जाएगा, देखो A minus D plus A plus A plus D. अब आपका डी डी कैंसिल हो गया, डायरेक्ट ही आपको थ्री ए बच रहा है। इसका वैल्यू क्या होगा, तो यहाँ से हम लोग देखेंगे सिंपली माइनस पी होने वाला है, ठीक है, चूंकि आपका आगे का कोएफिशिएंट, लीडिंग कोएफिशिएंट वन है। सो यहाँ से आपको ए का वैल्यू मिल जाएगा minus P by three, right. अब देखो ये मिल गया, ओके। अब कुछ मत करो ना, मैं आपको बता रहा हूँ फंडा। एक रूट आपको मिल गया है तो आप क्या करो, सिंपली चूँकि ये एक रूट है तो ये डेफिनेटली क्या करेगा, आ, जो है सेटिस्फाई करेगा, ओके। चूँकि ए भी तो आपका एक रूट ही है ना, A minus D A, A plus D, तो ए आपका सेकेंड रूट है जैसा आपने लिया यहाँ पे, तो अगर इसका रूट है तो इसको सेटिस्फाई करेगा, सेटिस्फाई करेगा दैट मीन्स क्या, ये हो जाएगा आपका A cube plus P A square plus Q A plus R equal to zero, ये हो जाएगा। अब ए का जो वैल्यू है ना वो यहाँ पे पुटअप कर दो, देखो यहाँ पे पुटअप किया गया है, ठीक है, पुट करके आप सोल्व कर दो तो डेफिनेटली आप सोल्व करोगे ना तो देखो आपको वैल्यू क्या आ जाता है जी, जीरो आ जाता है, ठीक है, कितना जल्दी बन गया। तो क्विकली इस तरह का क्वेश्चन सोल्व होगा बिंदास तरीके से, ओके। अब देखो इसी तरह का एक क्वेश्चन है, अब आप इसको फ़ौरन पहले देखो और खुद से ट्राई करो। इस बार आपको इसको सोल्व करना है, जबकि आपको बोल दिया है कि जो रूट्स है वो क्या है, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में, ठीक है। इस तरह का क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्पज से, एग्जाम में भाई आता रहता है।
तो अब देखो जीपी का तीन रूट कैसे लेते हैं, तो मैंने आपको बताया था ए बाई आर, ए और ए आर, ये सब आप देख लो, ए पी जी पी भी मैंने पूरा पढ़ाया हुआ है आपको, ये यूट्यूब पे मिल जाएगा मेरे प्लेलिस्ट में, ठीक है, वहाँ से। अब देखो तो प्रोडक्ट ऑफ रूट, अच्छा अब इसमें देखो, इसमें सम लगाने से फ़ायदा नहीं है ना मेरे को, मैं यहाँ पे क्या लगाऊंगा, मैं प्रोडक्ट लगाऊंगा, क्यों, क्योंकि प्रोडक्ट लगाने से आर आर कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग अप्लाई करेंगे प्रोडक्ट ऑफ रूट का फंडा। तो ये भी आपको सीखना है कि अगर ए पी हो तो आपको सम का फ़ायदा होता है, ठीक है, चूँकि उसमें डी डी कट जाता है, और अगर जी पी हो तो उसमें क्या होता है, उसमें आपको प्रोडक्ट लेने से फ़ायदा होता है, ठीक है। तो प्रोडक्ट सिंपली आप जानते हो एस थ्री होता है लास्ट वाला, जिसमें तीनों को आप मल्टीप्लाई कर दोगे ना, और उसमें वैल्यू क्या आ जाएगा, तो देखो सम में हो जाएगा आपका minus forty two by twenty seven, taken two at a time लेंगे तो माइनस ट्वेंटी एट हो जाएगा बाई ट्वेंटी सेवन, और प्रोडक्ट लेंगे तो क्या होगा, तो देखो माइनस फिर प्लस होता है फिर माइनस, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यानी जो प्रोडक्ट आपका आएगा प्रोडक्ट ऑफ रूट, डायरेक्ट जो हम लोग पढ़े हैं तरीका, वहाँ से क्या हो जाएगा एट बाई ट्वेंटी सेवन यही आएगा, ठीक है। चूँकि याद रखना माइनस बी बाई ए होता है, यहाँ पे ए आपका ट्वेंटी सेवन है, बी आपका फोर्टी टू है, सी माइनस ट्वेंटी एट है, और जो डी है वो क्या है, वो माइनस एट है। तो जो प्रोडक्ट ऑफ रूट होता है वो आपने पढ़ा है, ठीक है, क्या होता है माइनस डी बाई ए होता है, याद है ना, तो माइनस माइनस ए प्लस हो जाएगा तो एट बाई ट्वेंटी सेवन, ये एट बाई ट्वेंटी सेवन हो गया प्रोडक्ट। प्रोडक्ट क्या होगा, A by R into A into A R is equal to eight by twenty seven, ठीक है। आर आर कैंसिल हो गया, ए ए क्यूब हो जाएगा, इधर टू बाई थ्री का क्यूब लिख सकते हैं, तो सिंपली आपको ए का वैल्यू क्या आ गया टू बाई थ्री, जैसा कि यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। अब देखो डेफिनेटली ये ए क्या है, एक रूट है, तो ये इसको सेटिस्फाई करेगा, ओके। तो आ, अच्छा क्या करना है, सॉरी इसमें तो वो कंडीशन नहीं निकालना है, रूट निकालना है ना, चलो ठीक, तो रूट निकल गया तो ठीक है, अब आर का वैल्यू निकाल लेते हैं, ओके। तो अब देखो तो ए मेरा टू बाई थ्री हो गया, मतलब आपको एक रूट मिल गया, ऐसे आप कह सकते हो सिंपली ना। तो अब यहाँ पे जो है और भी तरीका है, हम लोग सम ले सकते हैं, ठीक है, सम ले करके वहाँ से बना सकते हैं, चूँकि ए तो आपको मिल गया है तो आर भी आपको मिल जाएगा, तो आपको रूट्स मिल जाएंगे। ऐसे यहाँ पे जो तरीका लगाया गया है वो भी मैं बता देता हूँ। यहाँ पे ये तरीका लगाया गया कि अगर एक रूट मिल गया तो यानी कि आपको एक फैक्टर पता चल गया, x minus two by three is a factor, ठीक है। अगर ये फैक्टर है तो आप डिवीज़न यानी डिवाइड करने से आप इसको जो आपको पोलिनोमियल फंक्शन दिया उसको आप डिवाइड कीजिएगा इससे, ठीक है, तो आपको रूट्स यहाँ से ये और ये मिल जाएगा, ओके। तो यहाँ से आपको तीनों रूट मिल जाता है। या अगर आपको ये मज़ा नहीं आ रहा है तो मैं एक तरीका आपको और बता देता हूँ। जैसे देखो आपको यहाँ से ए का वैल्यू मिल गया, अब आप चले जाओ सम ऑफ रूट में, ठीक है। सम ऑफ रूट क्या होता है, सम ऑफ रूट होता है ए बाई आर हो जाएगा plus A plus A R is equal to, तो सम ऑफ रूट का फॉर्मूला क्या होता है देखोगे यहाँ से, तो माइनस बी बाई ए, तो minus forty two by minus forty two by twenty seven हो जाएगा, ओके। अब देखो यहाँ पे तुमको ए मिल गया है ना, तो ए को यहाँ से तुम अलग कर दो, ठीक है।
जैसे ए को मैं कॉमन ले लेता हूँ तो टू बाई थ्री है ए मेरा, तो क्या बचेगा जी, वन बाई आर बचेगा प्लस वन प्लस आर बचेगा, ठीक है। इधर minus forty two by twenty seven, okay. अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे इसको चाहो तो खुद से, खुद से सोल्व कर लो और आर निकल जाएगा तो आपको तीनों रूट तो यहाँ से मिल ही जाएंगे, बट मैं चलो कर देता हूँ आपको, ठीक है, अगर आपको दिक्कत होगी तो। यहाँ से पहले मैं कट कर देता हूँ, ये ट्वेंटी वन कटेगा, ये आपका नाइन, थ्री नाइन जा कट जाएगा, राइट। फिर थ्री सेवन जा भी कट कर देना, थ्री थ्री जा, तो माइनस सेवन बाई थ्री आ रहा है। तो यहाँ से जो फैक्टर बच रहा है मैं देखो यहाँ पे लिख देता हूँ ना, क्या बच रहा है, one plus R plus R square divided by R is equal to minus seven by three, ये बच रहा है, ओके। अब देखो यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा इसको ये करें तो क्या हो जाएगा, three R square, three R और डेफिनेटली आपका सेवन are यानी टेन आर, राइट, और plus three equal to zero ये आ जा रहा है। अब यहाँ से आप इसका फैक्टर करोगे तो three R square plus nine R plus R plus three equal to zero, तो जो मेरे को फैक्टर आ रहा है वो आएगा आपका three R, right, three R को कॉमन लेंगे तो थ्री आर प्लस वन आ जाएगा और यहाँ पे मेरे को आ जाएगा आर प्लस थ्री। ये आप मल्टीप्लाई करके देख सकते हो, ठीक है। तो थ्री आर प्लस वन और आर प्लस थ्री ये आ गया, तो आर का वैल्यू क्या आ रहा है, तो आप देखोगे आर का वैल्यू आ रहा है माइनस थ्री या तो minus one by three, okay. तो यहाँ से आपको रूट्स मिल जाएंगे। अब देखो जो मेरे को ऑल थ्री रूट है वो क्या है, वो है मेरा ए बाई आर, ए और ए आर, राइट। क्या है जी, ए बाई आर, ए और ए आर, यही थ्री रूट है। ए का वैल्यू टू बाई थ्री आपको मिला हुआ है, आर का वैल्यू आप पहले माइनस थ्री ले लो, तो अगर इन दोनों को मैं लूँगा तो क्या आ जाएगा, तो माइनस टू बाई नाइन आ जाएगा। ए बाई आर, ए आपका टू बाई थ्री आ गया और ए आर आपका आ जाएगा minus two, two by three and yes ये आपका आ जा रहा है, ठीक है। तो एक ये रूट हो जाएगा ए बाई आर, ए और ए आर, ओके। और अगर मैं ए को ले लेता हूँ टू बाई थ्री और आर को लेता हूँ minus one by three, right, तो उस केस में क्या हो जाएगा ये, तो उस केस में हमारा ये आ जाएगा minus two then two by three और तो चलो टू बाई थ्री ही बचेगा बीच में, और आपका लास्टली ए आर, तो टू बाई थ्री और into minus one by three, so minus two by nine. तो ये तो उल्टा भी कर सकते हो डायरेक्ट कि ये जो आया इसका उल्टा आएगा नीचे वाला, ठीक है ना। तो इस, इस तरीके से भी देखो दोनों आपको तीनों रूट्स मिल जा रहे हैं। तो यहाँ पे भी चलो वो फैक्टर करके निकाला है, उससे भी निकालोगे तो वही आएगा, बट यहाँ पे देखो है ना, इधर से देखो चाहे उधर से, तो देखो थ्री रूट्स का बात है, तो थ्री रूट्स का बात है तो चाहे इधर से, चूँकि तो तीनों में तो वैल्यू इक्वल ही आया है, तो दोनों एक ही जैसा जो है कह सकते हो पेयर है, सेम पेयर है तीन रूट्स का, ठीक है, ये भी वही पेयर है। तो आप चाहे ऐसे निकालो चाहे वैसे निकालो, बट आपको निकालना है, ओके। तो डेफिनेटली आप इस तरह का क्वेश्चन कर पाओगे और इस तरह का question exam point of view से इंपॉर्टेंट हो तो आपको करके आना ही है। अब देखो मैं आपको एक यहाँ पे ये होमवर्क दे देता हूँ। क्वेश्चन नंबर थ्री ये आप ट्राई करना खुद से, आपको इसको सोल्व करना है, जहाँ पे रूट्स क्या है, हार्मोनिक प्रोग्रेशन में है, यानी एचपी में है। तो इसको आप करके मेरे को कमेंट करना आपका क्या आंसर आ रहा है। तो आई होप आपके लिए ये लेक्चर अच्छा था, काफ़ी फ्रूटफुल होगा, तो इसको लाइक कीजिए, चैनल पर नए सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत तरह के इस तरह का वीडियोज़ है जिससे आपको फ़ायदा होता है, ओके। और अगर आप कोई कोर्स कर रहे हो, आप गवर्नमेंट सर्विस की तैयारी कर रहे हो, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप मेरे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो। एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और प्ले स्टोर से इसको आप डाउनलोड कर लो। वहाँ पे बहुत अच्छे कोर्सेज लगे हुए हैं। अगर आप CSIR NET की तैयारी कर रहे हो तो हायर अलजेब्रा, आपको group theory, ring theory, okay, linear algebra के आपको कॉम्प्लेक्स एनालिसिस के बहुत ही अच्छे लेक्चर्स मिल जाएंगे, पूरा calculus का मिल जाएगा। अगर आप झारखंड से PGT/TGT की तैयारी कर रहे हो तो उसका कोर्स अवेलेबल है, KVS NVS से PGT/TGT कर रहे हो, बहुत सारे टेस्ट सीरीज अवेलेबल हैं। तो बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है, बहुत मज़ा आएगा आपको, ठीक है। सिस्टमेटिक लर्निंग कर पाओगे, पीडीएफ भी मिलेगा, मैं इंस्टेंट डाउट क्लैरिटी भी देता हूँ और बहुत सारे मैं एमसीक्यूज़ कराता हूँ जिसमें जिससे आपको एमसीक्यू स्किल आता है और यही मेन इंपॉर्टेंट होता है एग्जाम को क्रैक करने के लिए। तो बहुत अच्छे से आप पढ़ पाओगे, ठीक है। तो आपसे मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आप पढ़ रहे हो, अच्छा से एग्ज़ाम को क्लियर करना चाहते हो तो आप एप्लीकेशन के थ्रू पढ़ाई करो, ठीक है। Thank you very much.